नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका VK यूट्यूब चैनल में। तो आप चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम खेती से जुड़ी सारी जानकारी आपको दे सकें और जो जानकारी देंगे वो सही और सटीक देंगे। तो ये आलू की सिंचाई हो रही है किसान भाइयों, तीसरा पानी सींचा जा रहा है आलू का। पहला पानी दिए, उसके बाद इसकी गोड़ाई किए, गोड़ाई करने के बाद इसकी पेड़ी चढ़ाई गई और पेड़ी चढ़ाने के बाद फिर इसकी सिंचाई हुई। अब ये तीसरा पानी लगा हुआ है, इतना पानी देना है आपको। तीसरे पानी में देख लीजिए, पानी ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आलू जो निकलती है उसमें गंदगी ज़्यादा हो जाती है, कट पीस बैठ जाती है, वो सब आपको देखने को नहीं मिलेगा इतना पानी देंगे तो। तो इसमें दवा डाली गई आलू की, इंडोफिल एम पैंतालीस दवा डाली गई। दवा डालने के बाद दूसरे दिन इसकी सिंचाई हो रही है। अगर इसमें बारिश अगर नहीं हुई तो एक महीने के बाद अब इसकी सिंचाई होगी। ठंडी का मौसम है, धूप ज़्यादा नहीं निकलता, इसलिए इसकी सिंचाई जल्दी जल्दी नहीं करना है। तो किसान भाइयों, आप लोग ये जान लीजिए कि जी फोर आलू की क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है और ये मार्केट में इसकी रेट भी अच्छा नहीं मिलता है। जब इसमें आलू की पैदावार आप देखेंगे, बहुत ही बम्पर पैदावार होगी। आलू के बीज का संशोधन नहीं किया गया है दवा में। अगर आप आलू के बीज का शोधन कर देते हैं दवा से तो आलू में चिकना चिकनाई तो शाइनिंग बहुत अच्छी आती है, लेकिन आलू की बाढ़ ख़त्म हो जाती है, आलू छोटी छोटी निकलती है, तो इससे पैदावार कम हो जाती है। जब आलू बड़ी निकलेगी तो पैदावार ज़्यादा होगी। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में जो गलती हुई है।